तो जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लेकर आए SSC CGL जो एग्जाम आपका एक से तेरह दिसंबर के बीच कुल चालीस शिफ्ट में आपका कंडक्ट हुआ है, उसमें से दोस्तों ऑफिशियल जो सौ पॉलिटी के प्रश्न पूछे गए, हर शिफ्ट में लगभग दो से तीन प्रश्न आपके पूछे गए हैं। तो सभी शिफ्टों के जो पॉलिटी के प्रश्न हैं सभी को एकत्रित करके आज को इस वीडियो में आपको लेकर आए हैं विथ डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ, जो कि दोस्तों आपके SSC GD के एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। जो एग्जाम आपका 10 जनवरी से 14 फरवरी तक निर्धारित है। तो प्रत्येक प्रश्न आपका पॉलिटी के दो से तीन प्रश्न आपके जीडी के एग्जाम में भी पूछे जाएंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पे आप अगर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा। इससे पहले करंट अफेयर्स और हिस्ट्री के जो प्रश्न आए थे ऑफिशियल आंसर के आने के बाद का, तो सभी वीडियो को अपलोड करती हैं, अभी तक नहीं देखे हैं तो जाके देख लीजिए। आगे भी दोस्तों आगे कौन से टॉपिक के प्रश्न को लाएं विथ डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का जो पहला प्रश्न है वह है कि स्वतंत्रता के अधिकारों में सबसे प्रमुख अधिकार कौन सा है। तो दोस्तों आपको मालूम होगा स्वतंत्रता का अधिकार जो कि भाग तीन के उन्नीस से बाईस में आपका वर्णित है स्वतंत्रता का अधिकार, उसमें से जो सबसे प्रमुख अधिकार आपका है तो जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार सबसे प्रमुख है। ठीक है, आपको मालूम होगा स्वतंत्रता अधिकार उन्नीस अनुच्छेद उन्नीस, अनुच्छेद बीस, अनुच्छेद इक्कीस, अनुच्छेद बाईस, अनुच्छेद इक्कीस ए, ये दोस्तों आपके स्वतंत्रता के अधिकारों में शामिल होता है। पहली बात उन्नीस की बात कर ले तो उन्नीस का उन्नीस से आपका क्या वर्णित है, उन्नीस में दोस्तों आपका स्वतंत्रता से संबंधित छह अधिकारों को दिया गया है, जिसमें आपका भाषण और व्यक्ति, सभा, संगठन, आंदोलन, निवास स्थान, पेशा का वर्णित है। इसके बाद दोस्तों आपका अनुच्छेद जो बीस है वो है दोस्तों आपका निवारक निरोध के बारे में वर्णित है कि अपराधों के लिए सजा के संबंध में सक्षम मतलब निवारक निरोध से आपका संबंधित अनुच्छेद बीस है। और जो आपका अनुच्छेद इक्कीस है जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार, वो आपका अनुच्छेद इक्कीस से संबंधित है। और इकट्ठा होने की इजाजत दोस्तों आपका कहाँ से संबंधित है, तो ये दोस्तों आपका अनुच्छेद उन्नीस में ही संबंधित है। और भाषण और व्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार भी आपका उन्नीस ए में आपका वर्णित है। तो ये दोस्तों आपका रहा स्वतंत्रता का अधिकार। ठीक है, अनुच्छेद उन्नीस से बाईस भाग तीन में आपका वर्णित है। ये सभी जो अधिकार हैं हमारा मौलिक अधिकार हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों आपका है, संसद शब्द को संदर्भित करता है। तो दोस्तों आपका संसद शब्द किसको संदर्भित करता है, तो ये एक आपका राष्ट्रीय विधायिका है। ठीक है, संसद दोस्तों आपको मालूम होगा संसद मतलब कि क्या, संसद मतलब राष्ट्रीय विधायिका, जहाँ जहाँ हमारा जो देश के प्रतिनिधि होते हैं, विधायक हो, एमएलए हो, जो चुन के जाते हैं वहाँ पर बैठते हैं और कानून निर्माण करते हैं। तो संसद का दोस्तों आपका मुख्य रूप से तीन अंग होता है। ठीक है, पहला तो दोस्तों आपका हो जाएगा राष्ट्रपति, इसके अलावा दोस्तों आपका एक लोकसभा और दोस्तों आपका एक हो जाएगा राज्यसभा। जब ये तीनों मिलेंगे तभी आपका संसद का निर्माण होगा। बिना कि इनमें से कोई अगर एक व्यक्ति अगर नहीं होता है तो संसद का आपका निर्माण नहीं हो सकता है। तो राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा जब मिलते हैं तभी संसद का निर्माण होता है। और ये एक राष्ट्रीय विधायिका है जहाँ पर दोस्तों आपका विधि बनता है, कानून बनता है। इसके अलावा अगर कोई कानून अगर आपको बनाना है तो लोकसभा और राज्यसभा किसी सदन में पेश करना होगा। इसके बाद दोस्तों आपका लोकसभा में पेश होगा, इसके बाद राज्यसभा में पेश होगा, इसके बाद राष्ट्रपति साइन करेंगे, तभी इसके बाद आपका जो कोई भी विधि है या कानून है आपका पास होगा। बिना तीनों में से एक का आपका जो कानून है पास नहीं हो सकता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन के बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया है, भारत के उपराष्ट्रपति को डैश वर्षों की अवधि के लिए चुना जाता है। तो दोस्तों भारत का जो उपराष्ट्रपति होता है, आपको बता दें कि राष्ट्रपति के बाद उपराष्ट्रपति का पद ही कार्यकारिणी में दूसरा सबसे बड़ा पद होता है। पहला आपका राष्ट्रपति होता है, इसके बाद दोस्तों उपराष्ट्रपति होता है। और अब दोस्तों भारत का जो उपराष्ट्रपति होता है राज्यसभा के अध्यक्ष के तौर पर भी विधि कार्यों में हिस्सा लेता है। तो आपको मालूम होगा भारत के राज्यसभा के जो सभापति होते हैं वो कौन होते हैं दोस्तों, तो वे आपका और कोई नहीं, आपके उपराष्ट्रपति ही होते हैं। तो वर्तमान में जो उपराष्ट्रपति कौन है, तो दोस्तों आपके जगदीप धनखड़ हैं, जो कि केवें नंबर के बनाए गए हैं। तो दोस्तों आपका चौदहवां नंबर का बनाया गया है, केवें नंबर का, तो चौदहवें नंबर का आपका बनाया गया है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों बात कर लें कि अवधि कितना होता है, मतलब कोई अगर व्यक्ति जब मान लीजिए जगदीप धनखड़ हैं जो कि आपके उप उपराष्ट्रपति पद के लिए चुने गए हैं, तो इनका अवधि कितना होगा, तो इनका अवधि दोस्तों आपका पाँच साल होगा, ठीक है। पाँच साल के बाद बीच फिर चुनाव होगा, फिर कोई दूसरा व्यक्ति आपके उपराष्ट्रपति के पद पे आएंगे। इसके अलावा दोस्तों राष्ट्रपति की बात करें तो राष्ट्रपति का अवधि भी दोस्तों आपका पाँच साल की होता है और प्रधानमंत्री का भी अवधि दोस्तों आपका पाँच साल का ही होता है। तो प्रधानमंत्री का कोई अवधि नहीं होता है, आपका लोकसभा के जो सदस्य होते हैं उसका अवधि होता है। जब लोकसभा का सदस्य का आपका विघटन होगा उसके बाद प्रधानमंत्री स्वतः ही विघटित हो जाएगा। तो आपका राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति का जो अवधि होता है पाँच साल होता है, इसके बाद प्रधानमंत्री का भी पाँच साल ही होता है। तो आपके उपराष्ट्रपति तो जगदीप धनखड़ हैं, लेकिन राष्ट्रपति कौन है, तो द्रौपदी मुर्मू जी हैं। ये पंद्रहवें नंबर के आपके राष्ट्रपति हैं और उपराष्ट्रपति चौदहवें नंबर के हैं। इस बात को दोस्तों याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया है, भारत के किस प्रधानमंत्री के नेतृत्व में भारत के संविधान में मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था? तो दोस्तों आपको मालूम होगा जो मौलिक कर्तव्य है वह आपका भारत के मूल संविधान जब बना था, जब संविधान निर्माताओं के द्वारा, तो उस समय मौलिक कर्तव्य को शामिल नहीं किया गया था। तो मौलिक कर्तव्य दोस्तों हालांकि कब आया है, तो ये दोस्तों आपका आया है बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में। कब आया है दोस्तों? बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में। तो उन्नीस सौ छिहत्तर में आपके प्रधानमंत्री कौन है, तो उन्नीस सौ छिहत्तर में दोस्तों आपके प्रधानमंत्री थे इंदिरा गांधी। तो इसका राइट आंसर दोस्तों आपका इंदिरा गांधी हो जाएगा। लेकिन एक बात और दोस्तों, जब उन्नीस सौ छिहत्तर में आपका मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया था तो उस समय मात्र दस ही मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था, ठीक है। इस बात को याद रखिएगा, कितने कर्तव्य को जोड़ा गया था, मात्र दस ही। वो भी किस समिति के सिफारिश पर, तो स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर। स्वर्ण सिंह कौन थे, तो आपके जो इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थे उस समय वित्त मंत्री थे आपके स्वर्ण सिंह, उन्हीं के समिति के सिफारिश पर आपके मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था। तो जब जोड़ा गया तो मात्र दस ही जोड़ा गया था, लेकिन वर्तमान में आप ग्यारह देखते होंगे तो एक मौलिक कर्तव्य और कब जोड़ा गया, तो ये दोस्तों जोड़ा गया दो हज़ार दो ईस्वी में, ठीक है। ये दो हज़ार दो ईस्वी में जोड़ा गया था और छठवां संविधान संशोधन था, ठीक है। तब जाके दोस्तों आपकी जो वर्तमान मौलिक कर्तव्य आप देखते हैं ग्यारह मौलिक कर्तव्य होते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? तो दोस्तों आपको मालूम होगा मौलिक अधिकार के बारे में कि मौलिक अधिकार अनुच्छेद 12 से 35 भाग आपको अभी ऊपर थोड़ा सा बताए थे, भाग तीन में वर्णित है। क्या है? भाग तीन में वर्णित है मौलिक अधिकार, अनुच्छेद 12 से 35 में वर्णित है।
इसके अलावा जो मौलिक अधिकार है वो लिया गया है दोस्तों संयुक्त राज्य अमेरिका से, मतलब कि यूएसए से, ठीक है। मौलिक अधिकार दोस्तों आपके वर्तमान में कितने हैं? वर्तमान में छः हैं, लेकिन मूल संविधान में कितने थे? तो मूल संविधान में दोस्तों जो मौलिक अधिकार है सात थे, ठीक है। तो मूल संविधान में आपका सात मौलिक अधिकार थे, लेकिन दोस्तों आपका एक बार चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ था, उस समय दोस्तों आपका क्या हुआ था, जो संपत्ति का अधिकार था वो दोस्तों आपका मूल अधिकार से विधिक अधिकार में चला गया था। इसके अलावा कौन कौन से मौलिक अधिकार हैं? तो पहला तो आपका समानता का अधिकार है, दूसरा आपका स्वतंत्रता का अधिकार है, तीसरा आपका शोषण के विरुद्ध अधिकार है, इसके अलावा स्वतंत्रता का अधिकार है, सांस्कृतिक और शैक्षणिक अधिकार है और संवैधानिक उपचारों का अधिकार है। तो इसमें से दोस्तों आपका जो मत देने का अधिकार है ये दोस्तों आपका मौलिक अधिकार नहीं है, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आगे अगला क्वेश्चन है कि भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के तहत जीवन और स्वतंत्रता की सुरक्षा शामिल है? तो दोस्तों जीवन और स्वतंत्रता का जो सुरक्षा है वो तो आपका अनुच्छेद इक्कीस में शामिल है, ये तो अभी आपको ऊपर बताए थे, ठीक है। लेकिन अब अनुच्छेद 24 के संबंधित है, तो अनुच्छेद 24 कहता है दोस्तों कि कारखानों आदि में बालकों को नियोजन का प्रतिषेध करता है कि 14 वर्ष के जो कम उम्र के बच्चे होते हैं उसको किसी प्रकार के कारखाने या खान में काम करने के लिए नियोजित नहीं किया जाएगा। ये दोस्तों आपका संवैधानिक दर्जा नहीं है। इसके अलावा अनुच्छेद तेईस क्या है? तो अनुच्छेद तेईस कहता है दोस्तों कि मानव मानव तस्करी, बेगार बलात्श्रम और इस प्रकार के अन्य जो बलात्श्रम के प्रकारों पर प्रतिबंध लगाता है, ये आपका अनुच्छेद तेईस कहते हैं। इसके बाद अनुच्छेद बीस क्या कहता है? तो अनुच्छेद बीस दोस्तों आपका निवारक निरोध आपको ऊपर बताते हैं कि किसी व्यक्ति को किसी भी अपराध के लिए तब तक सिद्ध दोषी नहीं ठहराया जाएगा जब तक कि उसे ऐसा कार्य करने के लिए प्रवृत्त वृद्धि का अतिक्रमण न किया हो तथा उस अपराध के किए जाने में जो शास्ति अधिरोपित की जाती है वह उससे अधिक शास्ति का भागी नहीं होगा। तो जब तक से, कोर्ट के द्वारा अगर उसको अपराधी नहीं घोषित किया जाएगा तब तक दोस्तों वो अपराध अपराधी नहीं होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि निम्नलिखित में से किस उद्देश्य किसने उद्देश्य प्रस्ताव को पेश किया था जिसके बाद में भारत की प्रस्तावना को में ग्रहण किया गया है। तो उद्देश्य प्रस्ताव दोस्तों आपका पेश किया गया था जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा, जो कि भारत के प्रथम प्रधानमंत्री भी थे। उद्देश्य प्रस्ताव की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका तेरह दिसंबर 1946 को पेश किया गया था। कब किया गया था? तेरह दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा प्रस्तुत प्रस्तुत किया गया था, जिसने संविधान के निर्माण में सटीक दर्शन और मार्ग मार्गदर्शक सिद्धांत प्रदान किए और भारत की संविधान भारत के संविधान की प्रस्तावना का रूप लिया था। तो आप जो भारत की प्रस्तावना देखते हैं, हम भारत के लोग, भारत को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष, वो दोस्तों आपका जो प्रस्तावना है और आपका उद्देश्य प्रस्ताव से ही लिया गया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था आपका कि भारत के जो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक होते हैं वो निम्नलिखित में से क्या है? तीन सदस्यीय निकाय है, एक सदस्यीय निकाय है, दो सदस्यीय निकाय है या छह सदस्यीय निकाय है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों आपका हो जाएगा एक सदस्यीय निकाय है। भारत के जो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक हैं शॉर्ट में कहिए तो दोस्तों सीएजी कैग भारतीय संविधान के अध्याय पाँच के द्वारा स्थापित एक प्राधिकारी होता है जो कि भारत सरकार तथा सभी प्रादेशिक सरकार सरकारों के सभी तरह के लेखों का अकेक्षण करता है। ठीक है, इसके बाद इसके बाद बात करें कि भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक कौन है, तो ये दोस्तों वर्तमान में आपका गिरीश चंद्र मुर्मू है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं इनका अवधि यानी इनका कार्यकाल कब तक होता है, तो दोस्तों छः वर्ष या पैंसठ वर्ष, मतलब कि छः वर्ष जब आपका मान लीजिए आज से आपका गिरीश चंद्र मुर्मू है भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के पद पर आते हैं तो आज से छः वर्ष उनका गिना जाएगा या पैंसठ वर्ष, मतलब कि मान जो सबसे पहले हो जाए छः वर्ष सबसे पहले हो जाए या पैंसठ वर्ष सबसे पहले हो जाए, तब तक उनका अवधि है जो कि आपका होगा। ठीक है, चलिए अगला अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपका कि भारत के उपराष्ट्रपति के बारे में निम्नलिखित में कौन सा कथन गलत है। तो दोस्तों देखिए, लोकसभा और राज्यसभा के द्वारा पारित एक प्रस्ताव के माध्यम से राष्ट्रपति के अनुमोदन से इन्हें इन्हें इनके पद से हटाया जा सकता है, ये दोस्तों आपका बिल्कुल गलत है। इसके अलावा इसके अलावा उपराष्ट्रपति का चयन पाँच वर्षों के लिए होता है, ये बिल्कुल सही है। वह राज्यसभा का पदन सभा सभापति के रूप में कार्य करते हैं, ये भी बिल्कुल सही है। और राज्य विधानमंडल के सदस्य के रूप में भाग नहीं लेते हैं, ये भी बिल्कुल सही है। तो आपको उपराष्ट्रपति के बारे में दोस्तों बताएं आप कौन है वर्तमान में, तो आपके जगदीप धनखड़ जी हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि किस वर्ष भारत ये भारतीय बजट में बजट विनिधान की लिंग संवेदनशीलता को विशेष महत्व देते हुए एक विवरण प्रस्तुत किया गया है। तो इसका राइट आंसर दोस्तों आपका 2005 हो जाएगा। 2005 या 6 में दोस्तों आपका जेंडर बजट कानून को पेश किया गया था, जो कि कार्यक्रमों, योजनाओं और जेंडर संवेदनशीलता निर्माण से संबंधित है। संसाधनों का आवंटन, कार्यान्वयन और निष्पादन, कार्यक्रमों और योजनाओं को ऑडिट और प्रभाव का आकलन और लैंगिक असमानताओं को दूर करने के लिए अनुवर्ती सुधारात्मक कार्रवाई दोस्तों आपका जेंडर बजट कानून के तहत किया गया था, जो कि 2005 से 2006 के बीच में आपका पेश किया गया था। ठीक है, 2005 के बाद केंद्र सरकार ने दो भागों से मिलकर जेंडर बजट स्टेटमेंट जारी करता है करती है। पहला भाग महिला विशेष योजनाओं को दर्शाता है, जिसमें 100 प्रतिशत आवंटन केवल महिलाओं के लिए है, और दो दूसरा भाग है वो आपका महिला समर्थन योजनाओं को दर्शाता है, जिसमें 30 परसेंट आरक्षण आवंटन है जो कि महिलाओं के लिए रखा गया है। तो दोस्तों जेंडर बजट जो आपका है बजट है वो आपका दो हज़ार पाँच छः ईस्वी के बीच में आपका प्रस्तुत किया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, संविधान का कौन सा अनुच्छेद है जो कि कार्यपालिका न्यायपालिका को कार्यपालिका से अलग करता है। तो न्यायपालिका को कार्यपालिका से कौन सा अनुच्छेद अलग करता है दोस्तों, तो ये आपका अनुच्छेद पचास, ठीक है। इसके अलावा अनुच्छेद चौहत्तर क्या है, तो अनुच्छेद चौहत्तर दोस्तों आपका बताता है राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देने के लिए एक मंत्रिपरिषद का गठन किया जाएगा, ये दोस्तों आपका अनुच्छेद चौहत्तर है। इसके अलावा अनुच्छेद एक सौ सैंतालीस क्या है, तो अनुच्छेद एक सौ सैंतालीस दोस्तों आपका कहता है कि यदि किसी समय राष्ट्रपति को प्रतीत होता है कि, कि विधि या तनय का ऐसा प्रश्न उत्पन्न हो गया है और उत्पन्न होने की संभावना है, तो उसे प्रकृति को एक व्यापक महत्व का है जो कि उच्चतम न्यायालय की राय प्राप्त करना समीचीन है, तो आपका वो विचार उससे न्यायालय राय लेगा, किससे, उच्चतम न्यायालय से या उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों से। इसके अलावा अनुच्छेद चौवालीस क्या है, तो अनुच्छेद चौवालीस कहता है कि भारत के क्षेत्रों में सभी नागरिकों और न्यायिक प्राधिकरण को सर्वोच्च न्यायालय के पक्ष में कार्य करना होगा, ये आपका अनुच्छेद एक सौ चौवालीस कहता है। चलिए अगला प्रश्न देखिए पूछा गया है कि भारत के संविधान का कौन सा भाग है मौलिक कर्तव्य को दर्शाता है। तो दोस्तों मौलिक कर्तव्य के बारे में अभी अभी हमने ऊपर डिस्कस किया था, तो आपको बात कर लें कौन से भाग में है, तो ये दोस्तों आपका भाग आपका कौन सा है, भाग आपका भाग चार है। ठीक है, भाग चार के अलावा अनुच्छेद पूछेगा आपसे, अनुच्छेद कौन है, तो अनुच्छेद इक्यावन ए है, ये इक्यावन का है, इक्यावन ए का ये, इक्यावन का का ये आपका मौलिक अधिकार से संबंधित है और भाग चार ए में संबंधित है। मौलिक अधिकार के बारे में विशेष जो विवरण है हमने ऊपर देख लिया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि डैश लिखित नियमों का एक समूह है जिसे किसी देश में रहने वाले सभी लोगों के द्वारा स्वीकार किया जाता है। तो दोस्तों संविधान आप लोग जानते होंगे सबसे प्रमुख हमारे देश में कुछ भी है तो आपका संविधान है। संविधान में जो लिखा हुआ नियम है या समूह है तो सभी किसी देश में रहने वाले सभी लोगों को स्वीकार किया जाता है। ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं होगा जो कि संविधान को अनुपालन करेगा। सभी को पालन करना अनिवार्य हो, चाहे भारत के राष्ट्रपति हो, उपराष्ट्रपति हो या कोई भी हो। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था दोस्तों आपका संसद के द्वारा तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन है किस वर्ष पारित किया गया था। तो दोस्तों तिहत्तरवां और चौहत्तरवां जो संविधान संशोधन है वो दोस्तों पारित किया गया था उन्नीस सौ बिरानवे में और उन्नीस सौ तिरानवे में आपका लागू हुआ था। इसके अलावा तिहत्तरवां चौहत्तरवां संबंधित किससे है, तो ये दोस्तों आपका पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित आपका संविधान संशोधन है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया दोस्तों आपका कि संविधान डैश वर्ष से कम आयु के बच्चे के कारखाने और खदानों जैसे खतरनाक नौकरियों में नियोजित करने से मना करता है। तो ये दोस्तों आपको ऊपर हमने बताए थे, ये अनुच्छेद चौदह वर्ष के कम वर्ष के बच्चे को कारखाने में काम करने से नियोजित करने से मना करता है। संविधान का अनुच्छेद कितना करता है तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, अभी हमने ऊपर बताया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया है, भारत के राष्ट्रपति के चुनाव के संदर्भ में निम्नलिखित कौन सा कथन सही नहीं है। तो देखिए राष्ट्रपति का चुनाव पाँच वर्ष अवधि के लिए होता है, ये सही हमने ऊपर देखा है। चुनाव अनुपातिक प्रतिनिधित्व के सिद्धांत के अनुसार होता है, ये भी बिल्कुल आपका सही है। वो निर्वाचित एमएलए और एमपीएस द्वारा अप्रत्यक्ष के द्वारा चुना जाता है, ये भी आपका बिल्कुल सही है। तो चुनाव के और राष्ट्रपति चुनाव के संबंध में सभी शंका और विवादों की जांच न्याय सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों को द्वारा किया जा सकता है, तो ये बिल्कुल गलत है, सिर्फ सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा किया जा सकता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया है, लोकतंत्र का सबसे आवश्यक अधिकार कौन सा है। तो लोक लोकतंत्र के दो सबसे आवश्यक अधिकार क्या है, पहला तो समानता है और दूसरा स्वतंत्रता है। ये दोनों स्वतंत्रता है जो कि सबसे आवश्यक अधिकार हैं। ठीक है, चलिए एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि कौन सा अनुच्छेद है जो कि संविधान में संशोधन करने के लिए संसद की शक्ति और इससे प्रक्रिया से संबंधित आपका है। तो ये दोस्तों आपका संविधान संशोधन का अनुच्छेद पूछा गया था जो कि आपका अनुच्छेद अड़सठ हो जाएगा। कितना, तीन सौ अड़सठ हो जाएगा। ये जो प्रक्रिया संविधान संशोधन का ये दोस्तों आपका दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है हमारे संविधान में। इसके अलावा तीन सौ छप्पन अनुच्छेद क्या कहता है, तो तीन सौ छप्पन जो अनुच्छेद कहता है दोस्तों आपका राज्यपाल राष्ट्रपति शासन को लागू करना। किसी भी राज्य में राज जब राज्यपाल को लगता है कि यहाँ पर जो विधि है आपका संविधान से नहीं चल रहा है तो आपका राष्ट्रपति शासन वहाँ पर लागू करवा सकता है। इसके अलावा दो सौ उनचास अनुच्छेद क्या कहता है, तो यदि राज्यसभा से अपने उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों को सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव करे कि राष्ट्र में आवश्यक हित करे तो संसद राष्ट्र में दिए गए किसी विषय पर कानून बना सकता है। मतलब कि दोस्तों अनुच्छेद उनचास कहता है, दो सौ उनचास कहता है कि राज्यपाल किसी विषय पर आपका कानून बना सकता है। जब आप देखें कि संसद आप जो विधानमंडल है उस पर आपका बैठक नहीं हो रहा है और जरूरी है तो आपका कानून बना सकता है राज्यपाल। इसके अलावा तीन सौ बावन क्या कहता है, तीन सौ बावन दोस्तों आपका राष्ट्रपति राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा कर सकते हैं जब भारत की सुरक्षा और उसके एक हिस्से में युद्ध या भारी आक्रमण का सशस्त्र विद्रोह का खतरा होता है, तो दोस्तों आपका राष्ट्रपति शासन का अनुच्छेद तीन सौ बावन है। ठीक है, देखिए एक क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस मामले में भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान की मूल संरचना के सिद्धांत को प्रतिपादन किया था? तो ये दोस्तों आपका केशवानंद जो भारतीय मामला है उन्नीस सौ तिहत्तर में, इसमें दोस्तों भारत के जो सर्वोच्च न्यायालय है संविधान की मूल संरचना के सिद्धांत में प्रतिपादित किया था। उन्नीस सौ तिहत्तर में आपका केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य के मामले में सर्वोच्च न्यायालय के तेरह न्यायाधीशों की पीठ ने अपने संवैधानिक रूप में संशोधन करते हुए कहा कि इस संविधान संशोधन के अधिकार पर एकमात्र प्रतिबंध यह है कि इसके माध्यम से संविधान के मूल ढांचे को क्षति नहीं पहुंचनी चाहिए। तो तेरह न्यायाधीशों की पीठ, जो सबसे बड़ा पीठ दोस्तों आज तक यही केशवानंद भारती मामले में ही आपका बैठा था, जो कि दोस्तों शुरू हुआ था तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ बहत्तर को और खत्म हुआ था आपका तेईस मार्च उन्नीस सौ तिहत्तर को। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया आपका कि कौन सा विशेष कौन सा विशेष ज्ञान, व्यापारिक अनुभव और भारत के राष्ट्रपति के द्वारा राज्यसभा के लिए मनोनीत जाने ये शर्त नहीं है। तो ये दोस्तों आपका वाक्पटुता है, जिसमें देखिए राष्ट्रपति के द्वारा राज्यसभा में बारह सदस्य मनोनीत किया जाता है। किसके क्षेत्र में? साहित्य, कला, विज्ञान के क्षेत्र में आपका मनोनीत किया जाता है, लेकिन वाकपटुता के क्षेत्र में आपका ये नहीं किया जाता है। तो आप लोग के मन में आ रहा होगा कि ये वाकपटुता का अर्थ क्या है। तो इसका जो सीधा सा अर्थ है दोस्तों आपका है कि सामने वाले से इस प्रकार बात करना कि उसे अपने बातों से संतुष्ट कर अपना काम निकलवाना है। इस प्रकार के शब्दों के लिए वाकपटुता शब्द का उपयोग किया जाता है। ठीक है, चलिए एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है, सार्वजनिक क्षति की रक्षा करना, हिंसा को त्यागना भारतीय संविधान में से एक क्या है? तो सार्वजनिक क्षति की रक्षा करना और हिंसा को त्यागना दोस्तों भारतीय संविधान में हमारा मौलिक कर्तव्य है। ग्यारह मौलिक कर्तव्य, उसमें से भी दोस्तों आपका एक जो मौलिक कर्तव्य है आपका यही है। इसके अलावा राज्य के नीति निषेध तत्व, ये दोस्तों आपका अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन और कितना भाग चार में है। इसके अलावा मौलिक अधिकार के बारे में हम लोगों ने देखा ही, तो इसके बारे में चर्चा करना यहाँ पर नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया है, भारत के संविधान का कौन सा जो अनुच्छेद है राष्ट्रपति को विशिष्ट श्रेणियों के मामले में उच्चतम न्यायालय की राय लेने के लिए अधिकृत करता है? तो ये भी दोस्तों अभी क्वेश्चन हम लोग देखा था अनुच्छेद एक सौ तैंतालीस। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि भारत का कौन सा अनुच्छेद है जो कि ये उल्लेख करता है कि संसद में कामकाज या हिंदी या अंग्रेजी भाषा में किया जाएगा। तो संसद में कामकाज हिंदी या अंग्रेजी भाषा में किया जाएगा, ये अनुच्छेद आपका अनुच्छेद 120 कहता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है कि धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में निहित है? तो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार दोस्तों अभी हम लोगों ने देखा था, यह मौलिक कर्तव्य है जो कि दोस्तों आपका अनुच्छेद पच्चीस से अनुच्छेद अट्ठाईस में है। चौदह से अठारह समानता, उन्नीस सौ बाईस आपका क्या है? तो स्वतंत्रता का अधिकार, और धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 25 से अनुच्छेद 28 में है। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य है? तो अभी हम लोग देखा वर्तमान में ग्यारह मौलिक कर्तव्य है। कैसे कैसे ग्यारह मौलिक कर्तव्य है सभी के बारे में हम लोग ने चर्चा कर लिया है। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया था पंचायती राज संस्थाओं का चुनाव कि देश के द्वारा आयोजित किए जाते हैं। तो जो पंचायती राज का संस्था का चुनाव है दोस्तों आपका राज्य चुनाव आयोग के द्वारा किया जाता है। और केंद्र चुनाव आयोग दोस्तों आपका कौन कौन चुनाव कराता है? तो लोकसभा, राज्यसभा, सॉरी लोकसभा, राज्यसभा, एमएलए, विधायक का जो चुनाव है आपका केंद्रीय चुनाव कराता है। लेकिन दोस्तों पंचायती राज व्यवस्था का ये सब का जो चुनाव है सभी किसी भी राज्य में आपका राज्य के चुनाव आयोग द्वारा कराया जाता है, ठीक है। एक क्वेश्चन के पूछा गया कि भारतीय संसद समूह की स्थापना किस वर्ष हुआ था, तो भारतीय संसद समूह की जो स्थापना है आपका उन्नीस सौ उनचास में ही हो गया था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद है जो कि 301 के तहत एक अधिकार है। तो अभी हम लोगों ने आपको बताया था कि संपत्ति का अधिकार था वह पहले हमारा मौलिक अधिकार था, लेकिन चौलीसवां संविधान संशोधन हुआ था उन्नीस सौ अठहत्तर में, उसके बाद से जो ये अधिकार है ये आपका एक अधिकार हो गया था जो कि विधिक अधिकार था। तो किस अनुच्छेद में गया था, तो ये आपका अनुच्छेद तीन सौ के ए में चला गया था। कहाँ से कहाँ गया था, इकतीस से पहले अनु, अनुच्छेद इकतीस में था, इसके बाद तीन सौ से तीन सौ अनुच्छेद ए में चला गया है। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि सरकार की किस शाखा का उत्तरदायित्व कानून और नीतियों को लागू करना है। तो सरकार का किस शाखा, सरकार का दोस्तों आपको मालूम होगा तीन शाखा है, न्यायपालिका, कार्यपालिका, दो शाखा है। तो उसमें से जो कार्यपालिका है उसका जो उत्तरदायित्व है कानून और नीतियों को लागू करना है, और न्यायपालिका का कार्य क्या है कि देखना है कि जो कानून और नीति लागू हो रहा है वो संविधान के तहत है या नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि भारत के संविधान का जो अनुच्छेद है उन्नीस में कितने प्रकार की स्वतंत्रता प्रदान करता है। तो अभी हम लोग ने आप, आपको ऊपर बताया दोस्तों कि जो अनुच्छेद उन्नीस है वो भारत छह प्रकार की स्वतंत्रता प्रदान करता है, ठीक है। अभी हम लोग ने ऊपर डिस्कस किया है इसके बारे में। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि the real executive power is vested in central in the council of minister with the as its head. तो दोस्तों जो रियल एग्जीक्यूटिव पावर होता है वह दोस्तों आपका जो मंत्री परिषद होता है और भारत के जो प्रधानमंत्री है होते हैं उसी के हाथ में दोस्तों आपका होता है, ठीक है। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि भारत का चुनाव आयोग पहली बार कब बहुसदस्यीय निकाय बना था। तो बहुसदस्यीय निकाय दोस्तों आपका उन्नीस सौ नवासी में उन्नीस सौ नवासी बना था। बहुसदस्यीय का मतलब कि भारत में चुनाव आयोग में तीन सदस्य, एक, एक आपका प्रमुख होता है और दोस्तों दो आपका उसके काम करने वाले होते हैं वो उप प्रमुख। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि संघ की जो कार्यकारी शक्ति होती है वो किसमें निहित होता है। तो संघ का जो कार्यकारी शक्ति होता है वही दोस्तों आपका राष्ट्रपति में निहित होता है, लेकिन जो वास्तविक शक्ति होती है वही दोस्तों आपका प्रधानमंत्री में निहित होता है। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि भारत का जो संविधान है सरकार की डैश प्रणाली के साथ एक संप्रभु समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य है। तो ये दोस्तों आपके संसदीय प्रणाली के साथ एक संप्रभु समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य है, ठीक है। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है आपका कि निम्नलिखित में से किस वर्ष मतदान की आयु है जो कि इक्कीस वर्ष से घटाकर इकसठ वर्ष कर दिया गया था। तो ये दोस्तों आपका उन्नीस सौ अट्ठासी में आपका इक्कीस वर्ष से घटाकर है जो कि अठारह वर्ष कर दिया गया था, ठीक है। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि भारत संविधान में ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य किस वर्ष जोड़ा गया था। इसको दोस्तों हमने हमने अभी डिस्कस किया है, दो हज़ार दो ईस्वी में जोड़ा गया था छठवां संविधान संशोधन। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि संविधान दिवस को कब मनाया जाता है। तो संविधान दिवस दोस्तों आपका छब्बीस नवंबर को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है कि छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को आपका जो संविधान है वो आपका लागू किया गया था, ठीक है, बनकर तैयार हो गया था। लागू तो उन्नीस सौ पचास में किया गया था छब्बीस जनवरी को। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कोई ऐसा मामला जो कि भारत के तीन संघ संघीय सूचित में उल्लिखित नहीं है पर कानून बनाने की जो अवशिष्ट शक्तियां हैं वो किसके पास होती है। तो दोस्तों आपका केंद्र विधायिका के पास होता है। जो अवशिष्ट अवशिष्ट शक्तियाँ होती हैं मतलब कि जब संविधान बन रहा था तो उस समय अवशिष्ट सूचियों में कुछ कुछ को रखा गया था, उसमें जो कानून बनाने का अधिकार है जो कि केंद्र विधायिका को है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा विधेयक है जो कि केवल लोकसभा में पेश किया जा सकता है। तो अभी हमने हम लोग ने ऊपर डिस्कस किया था दोस्तों कि कोई भी जो विधेयक है वो आपका लोकसभा या राज्यसभा में पेश किया जा सकता है, इसके बाद राष्ट्रपति का साइन होता है तब जाकर वो आपका कानून बनता है। लेकिन एक ऐसा विधेयक है जो कि केवल लोकसभा में ही पेश किया जा सकता है, वो आपका धन विधेयक है, ठीक है। धन विधेयक का अनुच्छेद कितना है दोस्तों आपका एक एक सौ दस दोस्तों आपका क्या है, धन विधेयक से संबंधित अनुच्छेद है। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस वर्ष भारतीय संसद के द्वारा नागरिकता अधिनियम पारित किया गया था? तो नागरिकता जो अधिनियम है आपका 1955 में पारित किया गया है, ठीक है। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम को ब्रिटिश शाही स्वीकृति कब मिली थी? तो ये दोस्तों आपका चार जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को आपका ब्रिटिश भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम को ब्रिटिश शाही की स्वीकृति आपको मिल गई थी। इसके बाद अगस्त में आपका देश जो है पंद्रह अगस्त को आज़ाद हो गया था। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि सरकार के द्वारा अधिनियमित प्रत्येक कानून डैश के रूप के अनुरूप होना चाहिए। तो ये दोस्तों आपका संविधान के अनुरूप होना चाहिए। इसका देखरेख जो कौन करता है, तो इसका देखरेख आपका न्यायपालिका करता है, लेकिन लागू कौन करता है, तो आपका कार्यपालिका करता है। इसके बारे में भी हम लोग ने ऊपर डिस्कस कर चुके हैं। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि भारतीय संविधान के अंतर्गत संघ की जो कार्यपालिका का संवैधानिक प्रमुख होता है वो कौन होता है? तो देखिए संवैधानिक प्रमुख तो दोस्तों आपका राष्ट्रपति होता है, लेकिन जो वास्तविक जो प्रमुख होता है वो दोस्तों आपका प्रधानमंत्री होता है, ठीक है। वास्तविक प्रमुख आपका प्रधानमंत्री होता है, लेकिन संवैधानिक आपका राष्ट्रपति होता है, ठीक है। संविधान में तो राष्ट्रपति को दिया गया है, लेकिन जो वास्तव में है वो आपका प्रधानमंत्री के हाथ में ही होता है। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि भारत के संविधान का कौन सा जो अनुच्छेद है शिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकार के रूप में मान्यता प्रदान करता है। तो ये दोस्तों आपका जो शिक्षा का अधिकार है जो मौलिक अधिकार के रूप में मान्यता प्रदान करता है, ये तो दोस्तों आपका अनुच्छेद इक्कीस ए है, ठीक है। ये तो क्या है आपका अनुच्छेद इक्कीस ए है, लेकिन दोस्तों इसको कब शिक्षा का अधिकार को मौलिक अधिकार में शामिल किया गया था, तो ये भी दोस्तों आपका छियासवां संविधान संशोधन हुआ था दो हज़ार दो, जिस वर्ष आपका जब एक जो मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया था उसी वर्ष दोस्तों आपका जो शिक्षा का अधिकार है वो भी मौलिक मौलिक अधिकार में जोड़ा गया था। जब मौलिक कर्तव्य आपका ग्यारह हुआ था उसी समय, ठीक है। तो अनुच्छेद इक्कीस हो जाएगा। अनु, अनुच्छेद तीन सौ ए में क्या है दोस्तों आपका, आपका तो संपत्ति का अधिकार है। अनुच्छेद बीस में दोस्तों आपका निवारक निरोध है। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है दोस्तों आपका कि निम्नलिखित में से कौन सी कौन किसी राज्य की सीमा को परिवर्तित कर सकता है या उसका नाम बदल सकता है, तो ये सभी जो जो हाथ जो शक्ति है वे आपका संसद में नहीं थे। कहाँ नहीं थे? संसद में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि भारत के संविधान के निम्नलिखित में कौन सा अनुच्छेद है जो संविधान संशोधन से संबंधित है। तो दोस्तों अभी हम लोगों ने देखा था तीन सौ अड़सठ अनुच्छेद आपका संविधान संशोधन से संबंधित है। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया दोस्तों कि मंत्रिपरिषद मंत्रिपरिषद के मंत्रियों की संख्या राज्यों की विधानसभा विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या के कितना प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए, तो पंद्रह प्रतिशत से अधिक आपका नहीं होना चाहिए। मान लीजिए कि आपके राज्य में विधानसभा में सौ सदस्य हैं, तो दोस्तों आपका सौ में से मात्र पंद्रह लोग पंद्रह लोग से ज़्यादा दोस्तों आपका मंत्री नहीं हो सकता है किसी भी हाल में। चौदह हो सकता है, तेरह हो सकता है, लेकिन सोलह कभी नहीं हो सकता है, ठीक है, अगर आपके विधानसभा में सौ सदस्य हैं तब, ठीक है।
एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि भारत के संविधान के किस मामले में मौलिक अधिकारों का उल्लेख है। तो मौलिक अधिकार के बारे में दोस्तों हम लोगों ने ऊपर बात किया था और वह भाग तीन में वर्णित है बारह से पैंतीस अनुच्छेद में, ठीक है। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया दोस्तों कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीस में किन किन अल्पसंख्यकों का उल्लेख किया गया है। तो अनुच्छेद तीस में दोस्तों आपका भाषाई और दो धार्मिक रूप से अल्पसंख्यक लोग हैं उसके बारे में उल्लेख किया गया है। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि भारतीय न्यायपालिका की संरचना कैसी है। तो भारतीय जो न्यायपालिका की संरचना है दोस्तों आपका चार स्तरीय है, ठीक है। कौन स्तरीय है? तो चार स्तरीय है। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को केवल डैश के आधार पर हटाया जा सकता है, जब यह सिद्ध हो जाए कि वो दुर्व्यवहार और अक्षमता वाले व्यक्ति हैं तभी उसको दोस्तों आपका हटाया जा सकता है। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि अदालतों अदालतों को किसी विशेष आदर्श का अर्थ है गिरफ्तार व्यक्ति को अदालत के समक्ष पेश किया जाना चाहिए, तो ये दोस्तों आपका बंदी प्रत्यक्षीकरण के में वर्णित है, ठीक है। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस आयोग ने सिफारिश किया था कि राज्यपाल की नियुक्ति निष्पक्ष निष्पक्ष होनी चाहिए। तो ये दोस्तों आपका नियुक्ति क्या ए, कौन सा आयोग के द्वारा किया गया था? तो ये दोस्तों आपका सरकारी आयोग के द्वारा किया गया था। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि भारत में कितने लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र हैं। तो वर्तमान में दोस्तों आपका पाँच सौ तैंतालीस निर्वाचन क्षेत्र हैं, ठीक है। दो आपका मनोनीत होता है तो कुल आपका जो सदस्य होता है पाँच सौ पैंतालीस होता है, लेकिन निर्वाचन क्षेत्र आपका दो सौ पाँच सौ तैंतालीस ही है, ठीक है। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया था समानता का अधिकार के अंतर्गत कितने अधिकारों का उल्लेख है। तो समानता के अधिकारों के अंतर्गत दोस्तों आपका कुल पांच प्रकार के अधिकारों का उल्लेख है। समानता का अधिकार चौदह से अठारह अनुच्छेद में दोस्तों आपका वर्णित है। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि राज्य वित्त आयोग की नियुक्ति प्रत्येक डैश वर्ष में डैश के द्वारा किया जाता है। तो राज्य वित्त आयोग का जो नियुक्ति प्रत्येक पाँच वर्षों में दोस्तों आपका राज्य सरकार के द्वारा किया जाता है राज्य वित्त आयोग की नियुक्ति, ठीक है। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि निम्नलिखित में कौन सा शब्द जो भारतीय की प्रस्तावना में शामिल नहीं है। भारत की प्रस्तावना में दोस्तों आपका जो संघवाद शब्द है वह आपका शामिल नहीं है। इसके बाद बंधुत्व, संपूर्ण प्रभुत्व, संपूर्ण प्रभुत्व, संपन्न और न्याय, ये दोस्तों आपका सम्मिलित है, ठीक है। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया दोस्तों कि सभी डैश सभी डैश देशों को अपना संविधान होता है। तो सभी जो लोकतांत्रिक देश होते हैं उसका अपना संविधान होता ही होता है। समाजवादी देशों में संविधान नहीं होता, कुलीन तंत्रीय देशों में संविधान नहीं होता, सर्वसत्तात्मक देशों में संविधान नहीं होता, लेकिन जो देश लोकतांत्रिक होगा उसका अपना संविधान होगा ही होगा। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि मौलिक कर्तव्य भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में निहित है। तो ये दोस्तों आपको अभी पता है अनुच्छेद इक्यावन ए में निहित है। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि लोकसभा सचिवालय के द्वारा जारी एक पुस्तिका में उन शब्दों और अभिव्यक्तियों की सूची दी गई है जिन्हें लोकसभा और राज्यसभा दोनों में असंसदीय माना जाएगा। निम्नलिखित में कौन सा शब्द असंसदीय घोषित नहीं किया गया है? तो चक्कर जो शब्द है दोस्तों आपका असंसदीय घोषित नहीं किया गया है। इसके अलावा शकुनी, नौटंकी, गिरगिट जो शब्द है दोस्तों आपके, ये सभी शब्द असंसदीय नियुक्त किए गए हैं, घोषित किए गए हैं। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है संसदीय प्रणाली के तहत राष्ट्रीय स्तर पर सरकार कौन चलाता है? तो संसदीय प्रणाली के तहत उस राष्ट्रीय स्तर पर जो सरकार है प्रधानमंत्री और मंत्री परिषद के द्वारा चलाया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो है दोस्तों आपका कि निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में कहा गया है कि राज्य किसी भी नागरिक के खिलाफ केवल धर्म, नस्ल, जाति, लिंग, जन्म स्थान या किसी के अंग के आधार पर भेदभाव नहीं करेगा? ये दोस्तों आपका अनुच्छेद पंद्रह में वर्णित है, ठीक है। ये क्वेश्चन देखिए पूछा गया आपका कि तिहत्तरवां संविधान संशोधन आपका निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ये दोस्तों अभी हम अभी आप, आपको बताए थे तिहत्तरवां चौहत्तरवां जो संविधान संशोधन है आपका पंचायती राज व्यवस्था है व्यवस्था से जो कि उन्नीस सौ बिरानवे में आपका लागू आया था। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि संविधान चौलीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा किस मौलिक अधिकार को हटा दिया गया था? तो अभी आप, आप अभी आपको बताए हैं कि जो संपत्ति का जो अधिकार है वह आपका चौलीसवां संविधान संशोधन के द्वारा मौलिक अधिकार से हटाकर विधिक अधिकार बनाया गया था, जो कि उन्नीस सौ अठहत्तर में आपका हुआ था। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि भारत के संविधान के अनुच्छेद बीस किससे संबंधित है? तो ये अनुच्छेद बीस भी आपका ऊपर डिस्कस कर चुके हैं। ये आपका वर्णित है अपराधों के लिए दो सिद्धि के संबंध में सक्षम से संबंधित आपका कौन सा है, आपका अनुच्छेद बीस है। शिक्षा का अधिकार इक्कीस ए है जो कि आपका मौलिक अधिकार है। जीवन व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद इक्कीस है और अस्पृश्यता का अनुच्छेद सत्रह है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि इस भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद है जो कि सिक्किम राज्य के संबंध में विशेष प्रावधानों से संबंधित है? तो ये दोस्तों आपका अनुच्छेद तो तीन सौ इकहत्तर का एफ है, वो आपका सिक्किम राज्य सिक्किम राज्य को विशेष विशेष प्रावधानों का दिया गया है। ये आपका छत्तीसवां संविधान संशोधन हुआ था, उसी के समय सिक्किम को है जो कि भारतीय राज्य में मिला लिया गया था। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि नीति आयोग के पदेन अध्यक्ष कौन होते हैं? तो नीति आयोग के जो पदेन अध्यक्ष होते हैं वो आपके भारत के प्रधानमंत्री होते हैं। जो आपके प्रधानमंत्री होंगे वे आपका क्या होंगे, तो पदेन अध्यक्ष ही होंगे। ठीक है, उपाध्यक्ष दोस्तों आपका क्या हो जाएगा, तो उपाध्यक्ष दोस्तों आपका सुमन ए, सुमन बेरी जी शायद उपाध्यक्ष हैं। इसके अलावा दोस्तों सीईओ कौन है, तो परमेश्वरन अय्यर दोस्तों आपके नीति आयोग के सीईओ है। और नीति आयोग दोस्तों आपका दो हज़ार पाँच दो हज़ार पंद्रह के अस्तित्व में आया था, जब योजना आयोग को समाप्त कर नीति आयोग को बनाया गया था। ठीक है, एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि which of the following is not correct about the eligibility criteria of being elected as the vice president of India. तो ये क्वेश्चन को दोस्तों हमने डिस्कस किया था, ऊपर ही डिस्कस कर लिया है। देखिए he should qualify in election as member of Lok Sabha, ये लोकसभा के सदस्य होना चाहिए, बिल्कुल आपका गलत है, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि लोकसभा का सदस्य होना ही चाहिए, राज्यसभा के भी रहेंगे तो आप बन सकते हैं। इसके अलावा पैंतीस वर्ष होना चाहिए, बिल्कुल सही है। वो इंडिया के सिटीजन होना चाहिए, बिल्कुल सही है। और किसी प्रॉफिट या किसी प्रॉफिट के पद पर नहीं होना चाहिए, लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए, बिल्कुल सही है। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया कि which freedom is considered is the hallmark of democracy, hall hallmark of democracy दोस्तों आपका पूछा गया कौन सा है, तो right to freedom of religion ये आपका हॉल मार्क ऑफ डेमोक्रेसी है। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया निम्नलिखित में किसका उल्लेख भारत के संविधान में मौलिक अधिकार के रूप में नहीं किया गया है, तो आपका संपत्ति का अधिकार का उल्लेख है, मौलिक अधिकार के रूप में नहीं है। ये क्वेश्चन को डिस्कस कर चुके हैं। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया कि निम्न में से कौन सा जो विकल्प है उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार से संबंधित नहीं है, तो ये दोस्तों आपका ये भारत के राष्ट्रपति को सलाह सलाहकारी राय प्रदान करता है, ये दोस्तों आपका बिल्कुल गलत है। इसके अलावा इसको न्यायिक पुनर्वलोकन की शक्ति प्राप्त होती है, बिल्कुल सही है। ये अपने अधिकार क्षेत्र के अधीनस्थ न्यायालयों को नियंत्रित कर सकता है, ये बिल्कुल सही है। और इट इनके अधिकार क्षेत्र में आता है, ये भी बिल्कुल आपका सही है।
एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि सर्वोच्च न्यायालय का निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्राधिकार है कि इससे केंद्र और राज्यों के बीच तथा राज्यों के मध्य विवादों को निपटाने की अनुमति देता है, तो ये आपका मूल जो है उसके प्रकाशन अनुमति देता है। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि भारत के संविधान के अनुच्छेद इक्यावन एक के अनुसार प्रत्येक भारतीय नागरिक का ये कर्तव्य होगा कि वह डैश का पालन करें और उसका आदर्श संस्थाओं का सम्मान करें। तो ये दोस्तों आपका संविधान में वर्णित है इक्यावन में, उसके उसी के तहत मौलिक अधिकार को आपको अनुपालन करना होगा, ठीक है। तो ये रहा दोस्तों ये पूरे पॉलिटी के क्वेश्चन, जो कि दोस्तों आपका तकरीबन 80 क्वेश्चन आपको डिस्कस कर लिए हैं। तो सेशन अच्छा लगा हो दोस्तों तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, अगर चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल कॉल पर क्लिक कर लीजिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि अगला जो आपका किस टॉपिक पे आपका जो वीडियो है आपको चाहिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।